इंसान की जरूरते वक्त के हिसाब से बदल रही है रोटी कपड़ा मकान के साथ साथ फोन और डेटा अब हर व्यक्ति की अवशक्ता बन गया है अगर आप इंटरनेट और ब्रोडबेंड सर्विस का बिजनस करने की सोच रहे हैं तो ये आज की समय में एक बेहत अच्छा बि 2019 महामारी के चलते अधिकतर जॉब और बिजनस वाले लोग घर से वर्क फ्राम हूम कर रहे हैं स्टूडेंट और ब्रोडबेंड सर्विस को अपने बिजनस आइडिया के तौर पर देखते हैं तो ये काफी अच्छा विकल्प है जिसकी डिमांड हर जगा रहती है और इस उसको शुरू करने का एक बेहत अच्छा समय है इंटरनेट एंड ब्रोडबेंड सर्विस क्या है ब्रोडबेंड मतलब हाई स्पीड इंटरनेट करनेक्शन होता है जिसमें वाइड बैंड की फ्रीक्वेंस को इस्तेमाल में लाया जाता है जिससे आसानी से इन्फरमेशन प्रांस्मेट हो जाती है इंटरनेट एंड ब्रोडबेंड सर्विस का बिजनस एक ऐसा बिजनस है जिसमें आप कई तरह की सुविदाएं दे सकते हैं कैसे शुरू करें इंटरनेट एंड ब्रोडबेंड सर्विस का बिजनस रिसर्च करें आप जिस जगा ये बिजनस करने की सोच रहे हैं सबसे पहले उस जगा के बारे में अच्छे से जान ले क्या कोई और भी उस जगा पर यही बिजनस कर रहा है यदि कर रहा है तो उसके बारे में जानकारी जुटाएं उसके service plan के बारे में पता करें लोगों से feedback लें, उस company के बारे में rating लें जिससे आपको अंदाजा लगे कि लोगों को क्या चाहिए और क्या नहीं अब अपने business को एक बार फिर से review करें जिससे जो भी changes करने हों तो आप कर सकें लोगों के review और rating से सीखते हुए उन तक नए अंदाज में अपना package ले कर पहुँचे अगर आप उन्हें वो facility दें जिसके उन्हें आवशकता है तो आप अपना business बहुत अच्छे से चला सकते हैं अपने package को design करें आप अपने वहाँ क्या क्या service देंगे उन सबी को एक अच्छे professional के साथ मिलकर planning बनाए और लोगों की demand के अनुसार अपना package तयार करें documents बनवाने के लिए आपको एक अच्छे वकील क्या वशकता होगी वकील के साथ मिलकर आप अपने documents ready करें इसके बाद आपको Telecom Regulatory Authority of India से license के लिए संपर्क करना होगा इसके बाद आपके documents का verification होगा Telecom Regulatory Authority of India से संपर्क करने के बाद आपको cable broadband station से संपर्क साथना होगा जिसके लिए आपको representative से बात करने company के CEO से meeting fix करने होगी meeting fix होने के बाद आपको internet distributor को सबी documents दिखाने होगे और अपने business के बारे में बताना होगा यदि सब कुछ ठीक रहा तो अपना contract sign हो जाएगा नहीं तो आपको किसी और cable broadband station से संपर्क साथना पढ़ सकता है जब तक आपके business की लिखा पड़ी पूरी नहीं हो जाती तब तक आपको इसी तरह से इधर उदर पता लगाते रहना है internet and broadband service शुरू करने के लिए निवेश कितना होगा यदि आप internet and broadband service शुरू करना चाहते हैं तो इसके लिए आपके पास 10-12 लाग तक का budget होना चाहिए हो सकता है से जादा भी लग जाए area के हिसाब से लेकिन एक बार आपने अगर इसमें निवेश कर लिया तो इसी business से आपको कई गुना return मिल जाएगा क्योंकि ये एक ऐसा business है जिसका बविश्य सुनहरा है बस आपको समय समय पर अपने package और policies से समय के साथ परिवर्तन करते रहना पड़ेगा अपनी service को सबसे बहतर बनाते रहने के आवशकता होगी उमीद करते हैं हम आप के लिए इस वीडियो में कहीं हद तक जानकारे जुटाने में सफल हुए हों